राज्य की उपराजधानी nagpur वैसे तो कई चीज़ों की वजह से मशहूर है, लेकिन इन दिनों बढ़ती आपराधिक गतिविधियों की वजह से भी nagpur को जाना जा रहा है। इस चीज़ में भी महिला सुरक्षा पर भी कई सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं। ऐसा ही कुछ मामला हुआ है अंबाझरी पुलिस थाना अंतर्गत, जहां 5 आरोपियों ने एक 17 साल की युवती के साथ शारीरिक शोषण कर बलात्कार जैसे कुकर्म को अंजाम दिया। क्या है ये मसला, आइए जानते हैं हमारे इस रिपोर्ट में।
शहर में दिन प्रतिदिन आपराधिक गतिविधियों में वृद्धि होती देखी जा रही है। इसी बीच हमेशा ही राज्य की उपराजधानी में महिला सुरक्षा को लेकर बात की जाए तो कई ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जो हमेशा ही महिला सुरक्षा पर प्रश्न चिन्ह खड़ी करती है। इसी बीच हाल ही में शहर में वाड़ी थाना अंतर्गत आने वाले इलाके से एक 65 वर्षीय महिला के साथ बलात्कार की घटना सामने आई थी। ये मामला भी सुलझा ही नहीं था कि अंबाझरी पुलिस थाना अंतर्गत अब एक ऐसा मामला सामने आया है जो फिर शहर में महिलाओं की सुरक्षा पर सवाल खड़े करता है। पुलिस सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार आरोपी फैजान शेख और 17 वर्षीय पीड़ित युवती के बीच सोशल मीडिया के जरिए दोस्ती हुई थी, जिसके पश्चात 1 तारीख को आरोपी फैजान के कहने पर 17 वर्षीय पीड़ित फैजान के दोस्त आरोपी नुमान के साथ कैंपस से जाफर नगर आरोपी साजिद शेख के फ्लैट पर गई थी, जिस दौरान उन लोगों ने वहां शराब पार्टी की। पार्टी के बाद आरोपी नुमान ने पीड़ित को उसके दोस्त के घर यानी बर्डी पुलिस थाना अंतर्गत छोड़ा। इस पश्चात दूसरे दिन भी नुमान फरियादी को फिर एक बार बर्डी से जाफर नगर साजिद के घर ले गया, जिस दौरान आरोपी फैजान, तौसीफ और अमित हुसैन मौजूद थे। सबसे पहले तो इन लोगों की शराब पार्टी हुई। उसके पश्चात आरोपियों ने पीड़िता को रजनीगंधा में एमडी मिलाकर उसे दी, जिसके बाद पीड़िता एमडी के नशे में आने के बाद आरोपियों ने पीड़ित युवती के साथ शारीरिक दुष्कर्म किया और इस पूरे घटनाक्रम के बाद नुमान ने उसे कैंपस छोड़ दिया। घटना होने के 8 दिन बाद पीड़िता का बहुत जोरों से पेट दुखने लगा, जिसके चलते उसके परिजन उसे अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां इस पूरे मामले का पर्दाफाश हुआ। परिजनों ने तुरंत ही अंबाझरी पुलिस थाना अंतर्गत इसकी शिकायत दर्ज कराई। इस संदर्भ में पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने अधिक जानकारी साझा की।
एका मुलींवर गँगरेप झाल्याची फिर्याद, अ, काल आली होती रात्री. ही घटना 2 फेब्रुवारीची, अ, आहे, 2-3 फेब्रुवारीचे सुमारासची घटना आहे. त्या मुलींनी काल त्यांचे नातेवाईकांना कळवल्यानंतर ते पोलीस स्टेशनला माहिती आलेली आहे. गुन्हा दाखल होऊन तपास सुरू आहे. आरोपी अटक करण्याची प्रक्रिया सुरू आहे. पी-, पीडित हे, अ, अं-, अंदाजन 17 वर्ष 8 महिन्याची आहे अशा प्राथमिक वाटते, परंतु त्याबद्दल तपास सुरू आहे. ल-, मुलींचे ओळख Facebook माध्यमांनी आणि सोशल मीडियाच्या माध्यमांनी हे मुलांसोबत, अ, जुनी ओळख होती आणि त्यामध्ये हे घटना घडल्याचे कळते. आता तपास सुरू आहे, याबद्दल विस्तृत माहिती नंतर कळवण्यात येईल. आता त्या सर्व गोष्टीवर तपास सुरू आहे, मुलींचे मेडिकल वगैरे होत आहे, तपास नंतर पुढील करणे करण्यात येईल. दिवसापूर्वी अशी घटना घडलेली आहे, त्यामध्ये आरोपी ताब्यात आहे आणि पुढील तपास सुरू आहे. एक आरोपी.
इस मामले में सभी आरोपी अभी फरार हैं और शहर पुलिस के कई आला अधिकारी इस मामले की जांच में जुटे हुए हैं। वहीं जब बात वाड़ी वाली घटना की करें तो उस मामले में एक आरोपी फरार है तो एक को गिरफ्तार किया गया है। हालांकि संपूर्ण वाकये से फिर एक बार उपराजधानी nagpur में महिला सुरक्षा को लेकर कई सवालिया निशान खड़े हुए हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news nagpur।